Congressional medal, Gold medal, ठीक है, यूएस की जो कांग्रेस है, जैसे हमारी पार्लियामेंट ऐसे यूएस की कांग्रेस है, उसके अंदर में एक प्रपोजल रखा गया Mahatma Gandhi जी को मरण उपरांत गोल्ड मेडल देने का, ठीक है। ये उनका हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है जो वहाँ की यूएस की जो कांग्रेस है वो देती है। तो नाम प्रपोज किया गया Mahatma Gandhi जी का कि किस प्रकार से उन्होंने नॉन वायलेंस का इस्तेमाल करके, अहिंसा का उपयोग करके उन्होंने भारत को आज़ादी दिला दी, ठीक है। तो उसके लिए ये अवार्ड जो है, गोल्ड मेडल जो उनको देने का प्रस्ताव यूएस कांग्रेस के अंदर रखा गया है। अगर इसको मंजूरी मिल गई तो जो प्रधानमंत्री, सॉरी, जो Mahatma Gandhi जी हैं, ये पहले भारतीय होंगे जिनको मरण उपरांत ये जो है पुरस्कार, ये जो गोल्ड मेडल है वो दिया जाएगा, ठीक है। एक अवार्ड होता है, सिविलियन अवार्ड है, ठीक है, कहाँ पे दिया जाता है आपका? अमेरिका के अंदर, यूएसए की कांग्रेस के अंदर में इसको रखा गया है, ठीक है। चलिए, तो यूएस में उसमें कांग्रेशनल गोल्ड मेडल की बात हम कर रहे हैं। एक रेजोल्यूशन जो है, it has been reintroduced in the US House House of Representative to posthumously award the Congressional Gold Medal to the Mahatma Gandhi for his contribution made through the method of non violence. जिस प्रकार से Mahatma Gandhi ने नॉन वायलेंस का इस्तेमाल करके देश को आज़ादी दिलाई, उनके इस योगदान को देखते हुए प्यारे बच्चों, सरकार क्या चाह रही है उधर यूएस की गवर्नमेंट जो है वो क्या कह रही है दोस्तों, यूएस के पार्लियामेंट के अंदर में इसको रखा गया, इस रेजोल्यूशन को रखा गया है। If given the award, Mahatma Gandhi would become the first Indian to receive the Congressional Gold Medal, which is the highest civilian award in the US. अगर ये मिल गया ना तो यूएस का ये हाईएस्ट अवार्ड होगा, ठीक है, हाईएस्ट अवार्ड होगा। मैं आपको बता देता हूं, this will be the highest civilian award of the US जो Mahatma Gandhi को या भारतीय सिविलियन को दिया गया। अबाउट दिस अवार्ड, इस अवार्ड के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, ठीक है, किन किन को दिया है, कब से शुरू हुआ है वगैरह वगैरह। ये एक यूएस कांग्रेस, यूएस कांग्रेस का मतलब है अमेरिका की पार्लियामेंट, ठीक है, यूएसए की पार्लियामेंट, समझ में आ रही बात। तो वहां के एक एमपी ने इसको रखा है, ठीक है, सो एमपी नहीं बोलेंगे यार वहां पे, ठीक है। सो द यूएस रिपब्लिकन है वहां पे, उन्होंने रखा है। The US Congress has commissioned gold medal as the highest expression of national appreciation for distinguished achievement and contribution. America Congress ने विशिष्ट उपलब्धियों और योगदान के लिए राष्ट्रीय प्रशंसा की अपनी सर्वोच्च अभिव्यक्ति के रूप में स्वर्ण पदक जो है वो आपका जो है देना स्टार्ट किया। हिंदी पहले से बेटर होगी, अपनी पीपीटी में मैंने इंप्रूव करा दी है। The first recipient of this medal were participant of the American Revolution. इसमें जो पहली बार ये अवार्ड जिसको दिया था ना, गोल्ड मेडल दिया गया था, उन्होंने अमेरिकन रिवॉल्यूशन में भाग लिया था। उसके अलावा जो वॉर ऑफ 1812 का था, वो मैक्सिको का वॉर जो हुआ था उसमें, तो इनका जो पहला रेसिपिएंट है उसने अमेरिकन रेवोल्यूशन में हिस्सा लिया था, जिससे अमेरिका की को आज़ादी मिली थी, ठीक है। उसको ये भी गुलाम थे यार कभी किसी टाइम पे यार, ठीक है, अंग्रेजों के अधीन थे ये भी।
कांग्रेस सबसीक्वेंटली ब्रॉडन, पहले ये सिर्फ इन्हीं को दिया जाता था, फिर उन्होंने क्या किया, इसका एरिया बढ़ाया, ठीक है। पहले वॉर हीरोज जो थे उनको देते थे, फिर उन्होंने इसका एरिया जो है स्कोप बढ़ाया। अब ये मेडल आपके एक्टर्स को भी दिया जा सकता है, authors, entertainers, musician, explorer, athletes, humanitarian, foreigner, ठीक है, इन सबको दिया जाता है, ठीक है, जिन्होंने अपने अपने फील्ड में कोई तगड़ा काम किया। जैसे Mahatma Gandhi ने क्या किया दोस्तों, किस प्रकार से नॉन वायलेंस का इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने देश को आज़ादी दिला दी, तो इस प्रकार से इस प्रोग्राम को चलाया जाएगा। Most recently the medal was awarded to the US Capitol. अभी अभी अगर देखोगे ना तो अभी वो जो ट्रंप चच्चा कांड करा के गए थे, ठीक है, कैपिटल हिल्स के अंदर में, तो उसके जो प्रोटेक्ट किया था ना उसको, ठीक है, जो पुलिस वालों को, उनको अभी रिसेंटली इस अवार्ड को दिया गया जनवरी 2021 के अंदर, ठीक है। समझ में आ रही बात आपको? चच्चा कह रहे थे जाऊंगा ही नहीं मैं तो। This award has been awarded to the nineteen eighty, nineteen eighties US summer Olympic team, US की जो समर ओलंपिक टीम थी उसको भी दिया गया था। रॉबर्ट एफ कैनेडी को दिया है, Nelson Mandela, George Washington Bush, इन सबको मिला है। तो अगर हो सकता है, ठीक है, और हो, होगा क्यों नहीं, क्योंकि हमारे जो बापू हैं उन्होंने कोई छोटा मोटा काम तो किया नहीं था, बिना मतलब लाठी, लाठी थी उनके पास, बट बिना लाठी चलाए उन्होंने देश को आज़ादी दिला दी, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात थी, ठीक है। गाइज एक बार जिन जिन बच्चों ने कर दिया लाइक तो thank you, जिन्होंने नहीं किया गाइज प्लीज एक बार लाइक करो। तो प्रीलिम्स में सर आपको गांधी जी के बारे में पढ़ लेना है, गांधी जी से संबंधित जितने मुद्दे हैं आप पढ़ लेना एक बार, मैं बता रहा हूँ, सो बहुत इंपॉर्टेंट है। Role of Gandhi ji in the freedom struggle, Gandhi ji का रोल क्या है फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर, हमारी जो आज़ादी की लड़ाई थी Mahatma Gandhi ने उसमें किस प्रकार से अपना, अ, जो है उनका रोल को आप बताओगे, उसके बारे में बताओ। And principle of Gandhi ji, Gandhi ji के प्रिंसिपल क्या थे, विचार क्या थे, जैसे नॉन वायलेंस, सत्याग्रह, अहिंसा, ये सब आपको बताना है। तो इनके ऊपर आपको पता होना चाहिए प्रीलिम्स में, ठीक है। साथ ही साथ में दोस्तों इनका कंट्रीब्यूशन क्या रहा है फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर, इन्होंने कौन-कौन से मूवमेंट स्टार्ट किए, ठीक है, जिसके द्वारा भारत को आज़ादी मिली, ये सारी बातें आपको करनी पड़ेगी। मेन स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर या तो पंकज सर या हमारे अभिषेक सर आपके साथ डिटेल में विस्तार पूर्वक इसके ऊपर में चर्चा आपके साथ में करेंगे, ठीक है। सो आपसे बताएंगे वो discuss the significance of the Gandhi ji principle in the present era. यार जो गांधी जी के प्रिंसिपल थे ना, अहिंसा, सत्याग्रह, इनका आज के जीवन में क्या लाभ दिख रहा है आपको प्रेजेंट टाइम पे? आपको लगता है कि इनकी कोई वैल्यू है? अगर हाँ वैल्यू तो बताइए आप, ठीक है। सो आपको इसके बारे में लिखना है, discuss the significance of the Gandhi ji principles in the present era, ठीक है, वही जो उनके प्रिंसिपल थे। तो पहले तो इनके प्रिंसिपल बताओगे आप कौन-कौन थे, ठीक है, उनके बाद में आप इनके बारे में क्या करोगे चर्चा। अब इस पे भी ऐसे ही कर सकते हो आप, ठीक है। इंट्रो के अंदर में आप क्या करोगे, गांधी जी के बारे में बताओगे, ठीक है, गांधी जी के बारे में बताओगे और बताओगे अभी करंट में न्यूज क्यों आई है, क्योंकि हाल ही में उसको कांग्रे-, उनको Congressional Gold Medal के लिए क्या किया गया है, आगे रखा गया है, for its contribution and for its principle of non violence, जिसके द्वारा उनको, उन्होंने भारत को आज़ादी दिलाई। उसके बाद बॉडी के अंदर में इनके प्रिंसिपल के बारे में बात करोगे, एक एक प्रिंसिपल के बारे में, कौन कौन से प्रिंसिपल्स थे इनके।
हर प्रिंसिपल के बारे में बात करोगे और जो कंक्लूजन होगा हमारा उसमें बताओगे आप किस प्रकार से प्रिंसिपल आज भी हमारी सोसाइटी के लिए इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहां पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहां पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।